जय हिंद दोस्तों, आज जो है मेरे पास एक earbuds आया हुआ है। ये earbuds में क्या प्रॉब्लम है आपको हम दिखाते हैं। देखिए, एक earbuds क्या होता है कि इसको निकाल देने के बाद क्या रहता है कि ऑन रहता है ये, है ना। देखिए चार्ज दोनों ले रहा है, आपको हम दिखाते हैं। ये फुल चार्ज है, है ना, शायद इसीलिए ये हरा इंडिकेट कर रहा है, है ना। और जो है देखो इसमें, देखो इसको निकाल दिए तो ये जो है ऑन है, है ना, ये लाल से हरा जल रहा है, मतलब ये ऑन है, ठीक है, ऑन रहता ही है। पर जब इसको हम बाहर निकालते हैं तो ये ऑन नहीं होता है। क्या प्रॉब्लम है? इसको जब बाहर निकालते हैं तो ये ऑन नहीं होता है। तो इसमें कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम है। जैसा कस्टमर लाके हमें दिया है तो उसी के हिसाब से हम आपको बता रहे हैं। जैसे हम लगाते हैं, देखिए चार्ज हो रहा है, है ना, चार्ज हो रहा है, मतलब ये इंडिकेट कर रहा है कि ये चार्ज ले रहा है। और जैसे हम इसको बाहर निकालते हैं तो ये चार्ज मतलब ऑन होता ही नहीं है। तो हमें ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर जो बैटरी रहता है वो शायद चार्ज नहीं ले रहा होगा या बैटरी खराब होगा, कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम होगा, है ना। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, खोलना पड़ेगा। तो चलिए हम इसको खोलते हैं और फिर पता चलेगा कि एग्जैक्ट प्रॉब्लम कहाँ है और क्या है, है ना। तो इस तरह का प्रॉब्लम में जो है सबसे पहले तो आपको बैटरी ही चेक करना पड़ेगा, क्योंकि देखिए काफ़ी लोग बोलता है क्या कि यहाँ पे प्रॉब्लम होगा, है ना, टच नहीं कर रहा होगा ये, है ना, ये जो है टच नहीं कर रहा होगा तो भाई बिन टच किए हुए जो है लाल बत्ती नहीं जलता, है ना। लगाने के बाद लाल बत्ती जलता है ना, आपको देखिए लाल बत्ती जल रहा है, इसका मतलब ये जो है कनेक्ट ले रहा है, तभी ये लाल बत्ती जो है जल रहा है, है ना। तो चलिए खैर हम इसको अभी निकालते हैं, उसके बाद पता चलेगा कि क्या प्रॉब्लम है। देखिए ये जो है हम निकाल चुके हैं, है ना। और अब क्या है कि इस बैटरी को चेक करते हैं कि ये बैटरी सही है क्या नहीं है। देखिए अब दिख रहा है ना, हम मैंने जूम कर दिया है। अब इसको क्या करना है कि बैटरी को चेक करते हैं वोल्ट कि बैटरी सही है क्या नहीं है। तो दोस्तों ये देखिए, ये मेरा मल्टीमीटर रहा, है ना, और इसको जो है 20 वोल्ट के रेंज में हम सेट कर देते हैं, ठीक है। आपका जहाँ भी 20 वोल्ट का रेंज होगा वहाँ पे सेट कर देना। और यहाँ जो हम चेक करते हैं, ये देखिए ये वोल्ट जो है कितना दे रहा है वोल्ट, है ना। तो 0.3 वोल्ट दे रहा है। इसका मतलब क्या है कि ये जो बैटरी है ये चार्ज नहीं ले पा रहा है, है ना। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये कंफर्म करना पड़ेगा कि ये चार्जिंग वोल्ट जो है यहाँ पे आ रहा है कि नहीं आ रहा है। क्या समझे, चार्जिंग वोल्ट यहाँ पे आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ये कंफर्म करना पड़ेगा। तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, देखो इसका जो बैटरी है ना, बैटरी को ये खोल देते हैं, रैपर खोल दिए हैं। और अब जो है इसके अंदर हम घुसाते हैं, तो यहाँ जो है इसको हम बैठा देते हैं। देखिए ये जो है चार्ज इंडिकेट कर रहा है, है ना। अब क्या करना है कि अब ये चेक करना है कि यहाँ वोल्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा है।
तो देखते हैं, यहाँ पे हो गया माइनस और ये हो गया प्लस। ये वोल्ट जो है एक वोल्ट आ रहा है, कहीं ना कहीं चार्जिंग का वोल्ट कम आ रहा है। चलिए इससे क्या करते हैं कि पहले हम इसका तार को खोल देते हैं, कहीं बैटरी ख़राब होगा, वोल्ट को ड्रॉप कर रहा होगा, ऐसा भी हो सकता है, है ना। तो क्या करते हैं, इसको खोल दिया मैंने, है ना, खोल दिया है। अब चेक करते हैं कि जो है कितना वोल्ट आ रहा है। देखिए जो है चार वोल्ट आ रहा है, सर आपको दिखा रहे हैं अच्छा से। देखिए चार वोल्ट आ रहा है ना, देखिए ना चार वोल्ट आ रहा है, मतलब चार वोल्ट आ रहा है। इसका मतलब क्या है कि इसका जो सर्किट है ना, ये सर्किट बिल्कुल सही है। और प्रॉब्लम कहाँ पे है, तो बैटरी में प्रॉब्लम है। कहाँ पे है, बैटरी में प्रॉब्लम है। तो हम क्या करते हैं कि ये बैटरी को खोल देते हैं, ठीक है। क्या करते हैं, हम खोल देते हैं, खोल दिया बैटरी को। अब क्या करते हैं कि यहाँ पे हम बैटरी पे वोल्ट चेक करते हैं कितना आ रहा है, वोल्ट नहीं आ रहा है। देखिए वोल्ट बिल्कुल कम आ रहा है, क्या है, वोल्ट बिल्कुल कम आ रहा है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि बैटरी को झटका देना है, ठीक है। अगर बैटरी झटका देने के बाद भी नहीं होता है तो आप बैटरी नया लगाओगे, है ना। अब दोस्तों काफ़ी लोग पूछेंगे कि झटका किस चीज़ से देंगे, तो भाई आपके पास चार्जर होगा कटा हुआ, है ना। तो कटा हुआ चार्जर से जो है आप जो भी मोबाइल का चार्जर है, मोबाइल का चार्जर ही होना चाहिए क्योंकि उसमें चार वोल्ट रहता है, ठीक है। सटाना हटाना सटाना हटाना, है ना। और मेरे पास देखिए नया बैटरी भी है, है ना। और नया बैटरी देखो हम लगा सकते हैं। आप देखो झटका मारने से जो है बैटरी कई हद तक ठीक भी हो जाता है, क्योंकि मैंने काफ़ी सारा earbuds वगैरह रिपेयर किया है, इसलिए हम कॉन्फिडेंस के साथ बोलते हैं दोस्तों। आप बैटरी जो है ना आप लगाओगे तो ठीक भी हो जाता है, झटका मारोगे तो ठीक हो जाता है, है ना। तो चलिए ये जो है मेरे पास जो है नया बैटरी है और इसको जो है हम चेक करते हैं। अब ये जो तीन वोल्ट है ना, इसमें तीन वोल्ट है, तो बस इसका क्या करना है कि प्लस माइनस कौन सा है ये कंफर्म कर लेते हैं। तो ये हो गया माइनस, देखिए ना, ये हो गया प्लस, लाल वाला इधर आया, ठीक है, तो ये प्लस हो गया। तो प्लस प्लस में माइनस माइनस में जोड़ देते हैं। तो देखिए ये प्लस प्लस में माइनस माइनस में मैंने जोड़ दिया है। और क्या करना है, इसको जो है इससे टेप से जो है कवर कर देना है, है ना। ये देखिए बैटरी को टेप से क्या करते हैं हम कवर कर देते हैं, कवर कर दिए हैं। अब क्या करना है कि बस इसको जो है जैसे खोले तो वैसे आपको लगा देना है और ये जो है आपको फिट करना है, और यहाँ से जो है इसको लगा दिया। अब देखिए अब चार्ज में लगाते हैं तो देखिए चार्ज ले रहा है, ले रहा है। अब खोल के देखते हैं ये होता है कि नहीं ऑन। देखिए ये जो है ऑन हो गया है ना, ये भी ऑन हो गया। और देखिए ये भी ऑन होता है कि नहीं देख लेते हैं, ये भी ऑन हो गया है ना। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि प्रॉब्लम कहाँ था और कैसे ठीक करेंगे, है ना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद।